लेटेस्ट नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें मुंपली के फायदे बादाम से किसी भी तरह से कम नहीं है यह ना सिर्फ ठंडगे मोसम में दोस्तों के भी असी ठिटोली और टाइम पास का बढ़िया जरिया है बलकि यह पोश्टिक तत्रुगा भी खजाना है आज के इस वीडियो में हम मुंपली खाने से होने वाले जबरतस फायदों के बारे में चर्चा करेंगे इन फायदों को जानने के लिए वीडियो अन्तक जरूर देगे क्योंकि संपून ग्यानी हमेशा फायदेबन होता है मुंपली सर्दी जुकाम में भी उप्योगी होती है जी हाँ दोस्तों मुंपली सर्दी जुकाम के लिए बहुत लाबदायक होती है अगर आप सर्दी के मौसम में मुंपली खाएंगे तो आपका सिरी गरम रहेगा यक तासी में उप्योगी है वो फेबरे को मजबूत बनाता है मुंपली खाने से खराब कोलेस्ट्रोल भी कम होता है जी हाँ दोस्तों मुंपली में मोनो अनसेचुरेटेट पेटेसिट पाय जाते है जो कि खराब कोलेस्ट्रोल को कम करके गुड कोलेस्ट्रोल को बढ़ाते है मुंपली वोजन कम करने में भी बहुत मददगार होता है जी हाँ दोस्तों मौंगपली में प्रोटीन और फाइबर होते हैं ये दोनों पोसक तब भूग को कम करने में फ्रवावित होते हैं इसलिए बोजन के बीच में कुछ मौंगपली खाने से आपकी भूग कम हो जाती है जिससे वजन कम करने में मदद मिलती है रोजाना मुंपली का सेवन करने से जल्दी ही वजन कम होने लगता है मुंपली खाने से अवसाद भी कम होता है जी हाँ दोस्तों सरीर में सेरोटोनिन का कम इस्तर अवसाद जिसी समस्या उत्वन करता है मौंगपली में मौझूद ट्रेपोपेनिन इस रसायन को निकालने मदद करता है और इस परकार ये आपको अफसास से लड़ने में मदद करता है मौंगपली खाने से कैंसर का खत्रा भी कम होता है जी हाँ दोस्तों, मौंगपली में ऐसे तत्व पाये जाते हैं जो पेट के कैंसर को जोकिम को कम करने की सम्तार रखते हैं मौंगपली विशेश रूप से महिलाओं में पेट के कैंसर को कम करती है दोचमच, मौंगपली के मकन का कम से कम सब्ता में दो बास से उन करने से महिलाओं और फूर्सों में पेट के कैंसर का खत्रा कम होता है यह महिलाओं के लिए मौंगपली के सबसे अच्छे लाबों में से एक है मौंगपली का सेवन अलजैमर के रोगियों के लिए भी बहुत ज़़ा फायदिमन होता है जी हाँ दोस्तों किसी भी परकार से मौंगपली का सेवन करना अलजैमर जैसी बीमारी सो लड़ने में मदद करता है इसमें एक ऐसा योगी पाये जाता है जो मर्द कोश्वाँ को करने डेने की रक्सा करने और अलजैमर रोगियों में तंत्री का संबंदी सत्य को रोगने के लिए फायदिमन होता है पुबली हुई या भूनी हुई मौंपरी ज़्यादा लाब दायक होती है झाल